अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel star cooking. और आज हम बनाएंगे kaccha gosht ki biryani, dum biryani, जो कि बहुत ही अच्छी बनती है, जो हम बाहर से भटियारे के पास से जो हम बना कर लाते हैं वो वाली। तो देखिए इस तरीके का मैंने गोश्त लिया है, हड्डी वाला और बिना हड्डी का दोनों ये मिक्स है। और बोटियाँ बहुत ज़्यादा छोटी और बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं रखनी है इस तरीके से। और मैंने इसे चार से पाँच पानी से अच्छे से वॉश कर लिया, इसका पूरा मैंने पानी भी निकाल दिया है। तो अभी इसे हम मैरिनेट कर लेंगे। और ये देखिए, ये मेरे पास biryani मसाला है जो मैंने आपको लेयर वाली biryani के अंदर बनाना बताया है। अगर आपने वो वाली रेसिपी नहीं देखी तो मेरे चैनल पे जाके देखिए, तो ये देख सकते हो। तो अभी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इसके अंदर जो जो डलने वाली चीज़ें वो दिखा देती हूँ। तो ये मैंने आधा कप के करीब पंजाबी मीठा दही जो होता है तो वो डाला है। मीठा मीन्स ये फीका जैसा होता है। और अभी मैं इसके अंदर डाल दूँगी डेढ़ बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। और अभी मैं इसके इसी के साथ में मैंने पहले दही भी इसमें डाल दिया है, अदरक लहसुन डाल देंगे। और अभी मैं इसके अंदर डाल रही हूँ, ये है कच्चे पपीते का पेस्ट। हाँ, मैंने कच्चा पपीता जो होता है उसका पेस्ट बनाया था। कच्चे पपीते को मैंने अब मिक्सी में डाल के उसका छिलका निकाल के अंदर से साफ़ करके उसको पीस लिया। और ये अभी मैं डाल रही हूँ biryani मसाला, जो कि ये homemade biryani मसाला है, मैं बनाकर ही रखती हूँ घर में। तो ये दो चम्मच मैंने biryani मसाला लिया है। और अभी मैं इसके अंदर डाल दूँगी नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से रखिए, क्योंकि हम चावल में भी नमक डालेंगे तो गोश्त में नमक ध्यान से ही डालिएगा। और अभी यहाँ पे डाल दी है मैंने एक छोटी चम्मच के करीब हल्दी पाउडर। और अभी इन सब चीज़ों के साथ इसे अच्छे से हम लोग मैरिनेट करेंगे। और जैसे सब बताते हैं कि एक घंटे के अंदर ही इसे गोश्त जो है कच्चे पपीते के पेस्ट के साथ गल जाता है, मीन्स सॉफ्ट हो जाता है ये अच्छे से, लेकिन ऐसा नहीं होता है। आप इसे कम से कम पाँच से छः घंटा इसे आप मैरिनेट करें, उसके बाद ही बनाएं, क्योंकि ये गोश्त जो है वो पूरी तरीके से कच्चा होता है। और हम तीस से पैंतालीस मिनट इसको अगर गैस पे रखकर पका रहे हैं तो ये नहीं गलती है। मैंने इससे पहले बनाई थी, लेकिन मेरा जो गोश्त है वो कच्चा ही रह गया था। तो आज मैं इसे लॉन्ग टाइम मैरिनेट करने वाली हूँ। आप अगर सुबह बनाओ तो रात में मैरिनेट करें, और अगर रात में बना है बनाना है तो सुबह से इसको मैरिनेट कर दें। तो ये देखिए, ये रात में मैं मैरिनेट करके इसको ढक कर रख दूँगी। तो ये देखिए जो गोश्त है ये अच्छे से मैरिनेट कर दिया है मैंने, सब मसाले वगैरह लगा कर, और इसे ढक के अभी हम लोग साइड पे कर देंगे। तो ये देख सकते हो, आप इसे ओवरनाइट भी रख सकते हो।
और यहाँ पर तो देखिए अभी दूसरे दिन सुबह मैंने यहाँ पर एक पतीला लिया है, इसके अंदर मैंने गर्म पानी करने रख दिया था। और ये साइड में ना मैंने राइस को भी एक डेढ़ घंटा पहले भिगो दिया था बासमती राइस। और अभी इसके अंदर मैंने डाल दिया चार से पाँच तेज़ पत्ता, साफ ज़ीरा और इसके अंदर थोड़ा ज़ीरा भी ऐड कर देंगे। और दो से चार मैं इसके अंदर लौंग डाल दूँगी। अभी मैंने ज़ीरा भी ऐड कर दिया है। तो ये सभी मसाले इसके अंदर डाल देंगे ताकि चावल में भी जो इतना गरम मसाले की खुशबू बहुत अच्छी आ जाएगी। तो आप लोग भी इस तरीके से ही डालें ताकि चावल जो है वो खाने में खुशबूदार लगे। और अभी मैं इसके अंदर डाल दूँगी एक चम्मच से के करीब नींबू का रस। और ये अभी मैंने डाल दी इलायची। तो नींबू का रस ज़रूर डालिएगा, इससे क्या होगा कि आपका चावल जो है वो एकदम खिला खिला बनेगा और बहुत ही अच्छा बनेगा, आपस में ये चिपकेगा नहीं। तो देखिए अभी मैंने इसमें फूल भी ऐड कर दिया है और ये सब चीज़ें डाल के पानी को एक बॉईल आने देंगे। उसके बाद इसके अंदर राइस ऐड कर दूँगी, दालचीनी वगैरह जो भी गरम मसाले हैं आपके पास आप उन सब गरम मसालों का इस्तेमाल करें और देख सकते हो। तो अब इसके अंदर हम डाल देंगे नमक। तो नमक यहाँ मैं करीब दो चम्मच के करीब नमक ऐड कर रही हूँ। तो जो चावल मैंने लिया है तो वो चावल मेरा आधा से पौना किलो के करीब चावल है और जो गोश्त है वो मेरा डेढ़ किलो के करीब मैंने गोश्त लिया है। तो गोश्त की क्वांटिटी आपके ऊपर है, आप कम ज़्यादा कर सकते हो। जो राइस को मैंने भिगोया था उसका पानी पूरे से अच्छे से मैंने ड्रेन कर दिया है, पानी से उसको निकाल लिया। तो ये देख सकते हो आप लोग चावल। तो अभी मैं ये चावलों को इसके अंदर डाल रही हूँ। पानी अच्छे से गर्म हो चुका है, इसमें से धुआं निकल रहा है। और पानी जब अच्छे से गर्म हो, इसमें से धुआं निकले, उसके बाद ही इसमें चावल डालें। ठंडे पानी में चावल मत डालिएगा, वरना आपका जो चावल है वो जैसे टूटेगा और सही नहीं बनेगा, एकदम गीला गीला चिपका चिपका चावल बनेगा। तो गर्म पानी में चावल डालोगे। और पहले तो बासमती चावल को हमेशा कम से कम डेढ़ से दो घंटा आपको भिगाना है। ये जितना अच्छा आप इसको भिगोगे उतना ही ज़्यादा ये खिला खिला और एकदम नरम चावल बनता है। तो इसको हमने एटी परसेंट ही पकाना है, थोड़ा इसमें आ, हमको ये रखनी है कसर। तो अभी मैं इसको ढक के पका लूँगी। तो देख सकते हो अभी यहाँ मैंने प्लेट इसके ऊपर झाँक दी है और ये जब तक के इसको मैं यहाँ पर ढक कर पका लेती हूँ चावल। और ये देखिए तो चावल जो है वो देख सकते हो, तो ये चावल जो है मेरा दस मिनट के अंदर रेडी हो चुका है। तो ये देख सकते हो दोनों हाथ से मैंने तोड़ दिया है इसको और बीच में हल्की सी कसर मुझे लग रही है, इसमें कनी थोड़ी है, तो बस इसी स्टेप पे मैं इसको छान लूँगी। और अभी ये देखिए जो ओवरनाइट हमने गोश्त को रखा था तो ये अभी मैंने ले लिया। और अब इसके अंदर और क्या-क्या गिरने वाला है, क्या-क्या हम डालेंगे वो मैं आपको बता देती हूँ। तो देखिए गोश्त जो है वो अच्छे से मैरिनेट हो चुका है।
तभी इसके अंदर ये मसाले मैंने यहाँ साइड पे लेकर रखे हैं, तो वो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए मैंने टमाटर जो है बारीक बारीक चॉप किया है, तो ये एक ही टमाटर है, ज़्यादा नहीं लेना है, एक ही टमाटर डालेंगे। और ये जो है हरी मिर्ची का पेस्ट है, तो ये डेढ़ चम्मच के करीब हरी मिर्ची का पेस्ट लिया है। आप चाहो तो लाल मिर्च में भी बना सकते हो। लाल मिर्च जो है मैंने मसाले के साथ पीसी थी, तो थोड़ी लाल और थोड़ी हरी मिर्च में मैं आज बना रही हूँ। और जिस ब्रिस्ता मैंने जिस प्याज को इस तेल में फ्राई किया था, तो वही तेल में इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। और ये पुदीना और हरा धनिया, इन दोनों चीज़ों को मैंने अच्छा बारीक काट लिया है। और इसी के अंदर जो गोश्त है, गोश्त के अंदर थोड़ा डाल देंगे हम लोग। तो ये देख सकते हो मैंने गोश्त में इसे अच्छे से डाल दिया है। और अब इन सब चीज़ों के साथ मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो ये देख सकते हो आप लोग कितने अच्छे से मैं इसे मिक्स करूँगी। और टमाटर ऑप्शनल है, अगर आपके यहाँ पसंद किए जाते हैं तो डालिए, क्योंकि कच्चे गोश्त के अंदर टमाटर डाले जाता है। और भी मैंने इसके अंदर आधा चम्मच के करीब मैंने इसके अंदर ना खट्टा नींबू का रस भी डाला है थोड़ी खटास के लिए। और ये देख सकते हैं तीन मीडियम साइज़ की प्याज ली थी मैंने, जिसका मैंने ब्रिस्ता बनाया है। और अब हाथों की मदद से इसे एकदम बारीक चूर लेना है हमें। जितना आप हाथों की मदद से जितना तोड़ सकते हो उतना इसका भुक्का जैसे बना लेना है। तो ये देखिए, आप अगर चाहो तो मिक्सी में भी पीस के डाल सकते हो, लेकिन मिक्सी वाला इतना टेस्ट नहीं देता है। ये जो हम भटियारे के पास बना कर लाते हैं वो इसी तरीके से बना कर देते हैं। तो मैं भी आज भटियारा स्टाइल में ही कुछ बनाने वाली हूँ, तो आप लोग TRAI ज़रूर कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी। तो देखिए ये सब प्याज को मैंने अच्छे से भुक्का कर लिया है मसल मसल कर। और ये गोश्त देख सकते हो सब मसालों के साथ मिक्स भी कर लिया है। अभी इसके अंदर डाल देंगे धनिया पाउडर, तो मैं दो चम्मच के करीब धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ उसके अंदर। और अभी इसके साथ में मैं ब्रिस्ता भी डाल दूँगी, जिसको मैंने हाथ से भुक्का बना के रखा है, तोड़ लिया है हाथ से। तो ये बस ऐसा ही चाहिए। और अभी इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सब मसाले प्याज आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देख सकते हो आप लोग। तो एक घंटा रखने की बिल्कुल भी गलती ना करें। और अब इसके अंदर थोड़ा मेरे को नमक कम लग रहा था तो मैंने नमक आधा चम्मच और डाल दिया है। आप इसे हमेशा चार से पाँच ही घंटा मैरिनेट करें। और एक किलो मटन में दो चम्मच पपीते का पेस्ट डालें। और ये मैंने यहाँ डाल दिया है केसर एसेंस जो होता है ना, वो इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है, लिक्विड वाला केसर एसेंस है। तो biryani में मुझे इसी का फ्लेवर अच्छा लगता है, रोज़ वाटर वगैरह मुझे नहीं अच्छा लगता। तो आप लोग को जो अच्छा लगता हो वो आप, तो इस तरीके का मैंने ये biryani पॉट लिया है। मुझे इसमें biryani बनाना बहुत अच्छा लगता है, तो मैं हमेशा इसी में ही biryani बनाती हूँ। तो ये देख सकते हो। तो इसके अंदर एक चम्मच के करीब तेल डालेंगे, तेल की ज़्यादा ज़रूरत नहीं लगेगी क्योंकि जो गोश्त है वो गोश्त पे भी थोड़ी रवास लगी हुई है, जो कि जिसको चिकास चर्बी बोलते हैं।
तो ज़्यादा तेल नहीं लगेगा इसके अंदर। तो देखिए अभी हल थोड़ा सा मतलब एक चम्मच के करीब मैं चावल इसके अंदर डाल रही हूँ। ये देखिए चावल थोड़े से नीचे बिछाने के बाद ही इसके ऊपर मसाला डालेंगे। ये देख सकते हो पूरे अच्छे से मैंने चावल इसमें अरेंज कर दिए हैं। और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ जो गोश्त मैरिनेट करके रखा था, माशाल्लाह। तो ये देख सकते हो खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही है। आप लोग भी TRAI ज़रूर कीजिएगा। चिकन में ये प्रॉब्लम नहीं आती कि गोश्त नहीं गला है, चिकन जल्दी से गल जाता है और उसको ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। लेकिन ये मटन है, मटन को टाइम लगता ही है गलने में, इसको अच्छे से सॉफ्ट होने के लिए। और जो लोग बोलते हैं कि एक घंटे में ही ये मैरिनेट होता है, ये मैरिनेट नहीं होता है। मैं बार-बार इसलिए बता रही हूँ कि आप ब-, इतनी मेहनत करो और आपका biryani जो है वो ख़राब हो जाए, खाने वाले नाराज़ हो जाए कि अरे इसमें तो गोश्त जो है वो अच्छे से सॉफ्ट नहीं हुआ है, गला नहीं है। और अभी देखिए ब्रिस्ता थोड़ा सा इस पर छिड़क देंगे ऊपर से थोड़ा और। और अब मैं इसके अंदर चावल बिछा दूँगी। तो हमें पूरे ही चावल इसके अंदर डाल देने हैं, कोई लेयर नहीं बनानी क्योंकि ये dum Biryani है और नीचे गोश्त जो है वो कच्चा है, तो हमें गोश्त को भी पकाना है। तो कम से कम मैं गोश्त को पकाऊंगी, मतलब जो biryani है उसे दम दूंगी एक घंटे के लिए एकदम धीमी आंच पर, ताकि गोश्त जो है वो अंदर अच्छे तक पक जाए, मुलायम हो जाए, खाने में भी अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से, इसीलिए मैं बार-बार आपसे बोल रही हूँ कि आप लोग इस चीज़ों पे ध्यान दें। ये छोटी-छोटी बातें होती है जो हमको याद नहीं रहती है या हमको समझ में नहीं आता है। अगर इस ट्रिक से बनाओगे तो इंशाल्लाह आपकी biryani बहुत अच्छी बनेगी। सिर्फ मैरिनेट के लिए आपको पाँच घंटा इसको देना है। और ये देखिए चावल वगैरह सब मैंने अच्छे से अंदर बिछा दिए हैं। तो ये देख सकते हो पूरा मेरा जो biryani की देग है वो भर चुकी है माशाल्लाह। और मेरे पास जो दो कलर है तो ये दो कलर का ही मैं इस्तेमाल करूँगी। तो ये देखिए, तो ये yellow colour, orange, light yellow, sorry light orange colour है, तो ये मैं थोड़ा डाल दूँगी। ये भी ऑप्शनल है, अगर आपको कलर डालना अच्छा लगता है तो आप डालें। और मैं हल्का सा ग्रीन कलर भी इसमें डाल दूँगी, ये देख सकते हो। तो बस इस तरीके से ही। और अभी मैं इस पर फोल्डिंग पेपर लगा देंगे। पहले मैं थोड़ी सी इसके ऊपर ब्रिस्ता की प्याज ऐड कर देती हूँ। तो देखिए मैंने ब्रिस्ता की प्याज भी इस पर ऐड कर दी है। और मैं इसके ऊपर फोल्डिंग पेपर लगा दूँगी। फोल्डिंग पेपर लगाकर इसको, ओ, तो फोल्डिंग पेपर मैं लगा रही हूँ, लेकिन मैं भूल चुकी हूँ कि मैंने अभी इसके अंदर घी नहीं डाला है, तो हम घी भी डाल देंगे इसी के साथ। पहले मैं देख लेती हूँ कि ये कवर इसके ऊपर अच्छे से फिट आ रहा है या नहीं। अगर ऐसा होगा तो मुझे दूसरा कवर और काटना पड़ेगा। अगर आपके पास फोल्डिंग पेपर ना है तो कोई टेंशन की बात नहीं, आप एक मलमल का कपड़ा या दुपट्टा ले सकते हो और उसको ऐसे इसके ऊपर बांध ले, बांध लेना आजू बाजू से। तो देखिए कवर जो है वो अच्छे से इसके ऊपर फिट आ रहा था, तो मैंने चेक कर कर हटा दिया है। और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ करीब तीन से चार चम्मच के करीब मैं इसके अंदर ना ये डालूँगी देसी घी। इसके अंदर देसी घी का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अगर आप नहीं डालना चाहते तो कोई बात नहीं, आपको मक्खन डालना है तो मक्खन डालिए। और बस इस तरीके से तो ये फॉलिंग पेपर इसके ऊपर मैं इस तरीके से रैप कर दूँगी ताकि जो स्ट्रीम है वो अंदर ही रहे और भाप जो है वो भी बाहर नहीं आएगी। और इसी भाप के अंदर हमको गोश्त को गलाना है, पकाना है, तो अच्छे से इसको कवर कर ले, कहीं से भी जो है भाप जो है वो लीक नहीं होना चाहिए। और मेरे पास ये जाड़े पैन का जो है जाड़े इसका, तो ये तवा जो मैं इसके ऊपर रख दी हूँ और तवे को मैंने पहले ही गर्म करने रख दिया था, तो तवा थोड़ा गर्म हो गया और एक मिनट के लिए मैं गैस की फ्लेम को हाई कर दूँगी। हाई फ्लेम के ऊपर एक मिनट, एक से डेढ़ मिनट इसको पकाएंगे और फिर गैस की फ्लेम लो टू मीडियम कर देंगे। तो हमें इसको लो टू मीडियम ही कम से कम पैंतालीस से एक घंटा इसको हमें पकाना है ताकि गोश्त जो है वो अच्छे से नरम मुलायम हो जाए। और अभी इसके ऊपर ये देखिए प्लेट मैंने इसके ऊपर ढक दी है और ये प्लेट के ऊपर कोई वज़न वाली चीज़, तो मेरे पास में ये एक रोटी बनाने का तवा है मेरा जर्मन का, ये काफ़ी हैवी है तो मैंने इसी को रख दिया है। ये देख सकते हो आप लोग। अब इसको बिल्कुल भी छेड़ेंगे नहीं और अब गैस की फ्लेम भी हम लोग लो टू मीडियम रखेंगे। अब इसको आराम से धीरे धीरे पकने देंगे। और आप देख सकते हो जो साइड से स्ट्रीम आ रही है, तो ये देखिए, तो मुझे लग रहा है कि biryani अब हमारी रेडी हो चुकी है। मैंने कम से कम इसे एक घंटे के लिए दम कर दिया था, तो मैं चेक कर लेती हूँ अभी। और खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, आजू बाजू से स्ट्रीम भी निकलना शुरू हो गई है। ये देख सकते हो आप कितनी इसके अंदर भाप बनी हुई है, स्ट्रीम बनी हुई है, बहुत ज़्यादा है। और देखिए माशाअल्लाह खुशबू तो पूछो मत, आप बनाओगे जब भी आपको यकीन आएगा। और इसका कलर देखिए और दाना देखिए, एक एक दाना खिला खिला दिख रहा है, बिल्कुल भी चावल जो है वो गीला या चिपका हुआ नहीं बना हुआ है। तो अभी मैं आपको एक प्लेट में भी निकाल के बताऊंगी कि biryani कैसी बनी है। और गरम, बहुत ज़्यादा गरम है, मेरे हाथ पे जो है ना इसकी भाप लग रही है। देख सकते हो चावल देखिए आप लोग कितने खिले खिले चावल बने हैं, ये देख सकते हो। बहुत ज़्यादा पतीला भी गरम है। देखिए मसाला जो है, ये देखिए मसाला देखिए कितना अच्छा मसाला भी बना है, उसका कलर भी देख सकते हो आप लोग। ये biryani ज़रूर बनाइएगा और मुझे comment करके भी बताइएगा कि आप लोगों को ये biryani kaisi lagi और मैंने जो ट्रिक आपको बताई वो कैसी लगी।
तो बस आपको छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखना है और बस भटियारा स्टाइल की जो biryani है वो आप लोग घर में ही बना सकते हो। घर में ही आप चाहो तो इसे थोड़ा, अ, कोयले का स्मोक फ्लेवर देने के लिए ऊपर से इसे कोयले का बघार भी दे सकते हो, लेकिन अभी मैं यहाँ नहीं दे रही हूँ। और ये देखिए चावल का टेक्सचर देखिए, ये बोटी देख सकते हो आप लोग, ऊपर जो बोटी है ये अच्छे से गल गई है और देखिए कैसे आपस में टूट भी गई है बीच में से और बहुत ही ज़्यादा गर्म है, बहुत ज़्यादा। ये देख सकते हो कि मैं पकड़ भी नहीं पा रही हूँ। और ये रेशा रेशा गोश्त का देखिए कैसे निकल रहा है। तो माशाअल्लाह जैसी मैंने biryani सोची थी वैसी बनी है। और आप लोग के साथ ये रेसिपी मैंने शेयर की, आपको कैसी लगी कमेंट में बताइए।